नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी मुर्दों को चलते हुए देखा है? अगर नहीं देखा है तो अपने आसपास के समाज में देख लीजिए, हम में से ज़्यादातर लोग अंदर से मर चुके हैं। मौत का मतलब यही नहीं होता कि साँसें रुक जाएँ, मौत का मतलब ये होता है कि जब आप सपना देखना बंद कर देते हैं, जब आप हिम्मत करना बंद कर देते हैं, जब आप अपने हिसाब से चलना बंद कर देते हैं, तो उसको भी मौत ही कहते हैं। आज क्या आप अपने हिसाब से चल सकते हैं? एक छोटा सा डिसीजन आप ले सकते हैं, एक छोटा सा काम आप अपने हिसाब से कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। हमने एक अपने जीवन में उस चीज़ को मान लिया है कि मेरे ऊपर भगवान ने यही हमारे लिए निर्णय लिया था और हम इसी तरह से जिएंगे। नहीं, हम सबको भगवान ने बहुत स्पेशल बना के भेजा है। हम सब उतने ही स्पेशल हैं जितना कि आज के डेट में जिसको आप आइडल मानते हैं, जैसे कि फिल्म में शाहरुख खान हो गए, क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली हो गए, भारत के प्रधानमंत्री हो गए, मुकेश अंबानी हो गए, उस तरह से हम लोग भी उतने ही स्पेशल हैं। हमने अपनी क्षमता को नहीं पहचाना और हम अपना जो विचार है, जो सोच है, जो सपने हैं, हम उसका दम घोटते जा रहे हैं। एक बड़ी अच्छी लाइन है कि ज़िंदगी के सफ़र में रास्ते कहाँ ख़त्म होते हैं, मंजिलें वही हैं जहाँ ख्वाहिशें थम जाएँ। तो आपकी मंजिल वही है जहाँ ख्वाहिश थम जाए। अगर आप चाहते हैं कि मैं दस रुपये ही कमाऊँ तो आपकी वही मंजिल आ जाएगी। लेकिन ज़्यादातर लोग हम में से दस रुपये कमाने में इतना बिजी हैं कि वो हज़ार रुपये, लाख रुपये, करोड़ रुपये की तरफ देख ही नहीं रहे हैं। ये बात पैसों की नहीं है, बात है आपके ड्रीम की, कि आप जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए आप क्या कर रहे हैं। सिर्फ सोच रहे हैं और कोस रहे हैं तो कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आप सही में कुछ करना चाहते हैं तो मैं नहीं कहता हूं कि आप पूरी मंजिल प्राप्त कर लीजिए, आप एक कदम बढ़ाइए, एक शुरुआत कीजिए। फर्स्ट स्टेप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Well begun is half done. आपने अच्छी शुरुआत कर ली तो आपका आधा काम पूरा हो गया। और सबसे टफ शुरुआत ही होती है। जब भी हम किसी काम को शुरू करते हैं तो सबसे जो टफ पार्ट होता है वो शुरुआत होता है। मैंने भी जब इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन स्टार्ट की थी तो शुरू में इतनी सारी कठिनाइयाँ आ रही थी, मुझे लगा कि इतनी सारी कठिनाइयों को मैं कैसे उभर सकता हूँ। लेकिन अचानक कुछ दिनों के बाद सारी समस्याएं ख़त्म हो गई और हर चीज़ अपने आप इनलाइन होने लगी और ऐसा लगा कि जो जो चीज़ असंभव था वो संभव होने लगा और इस तरह से करके मैंने मंजिल पा लिया। तो एक एक और मैं अपनी कहानी में अक्सर बताता हूँ कि मेरा जो प्रीलिम्स का सेंटर था वो फॉरबिसगंज में था और मैं कभी फॉरबिसगंज गया भी नहीं था। और बैंगलोर से फॉरबिसगंज जाना अपने आप में एक, एक क्या कहते हैं कि अनिम समझ में नहीं आ रहा था करना कैसे है। लेकिन तब भी, और टिकट उस वक्त इतना महंगा हो चुका था, चार दिन पाँच दिन पहले हमेशा पीटी का वेन्यू अनाउंस होता है, तो मेरा मन में आया कि ड्रॉप कर दूं, लेकिन फिर मैंने कहा नहीं, रिस्क लेते हैं। और उस वक्त मेरे जितने अकाउंट में पैसे थे, टिकट लगभग उतने का ही था। बहुत बड़ा रिस्क था ये।
और मैंने कहा एक मन बना लिया कि नहीं, मैं इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकता हूँ। फिर मुझे अंदर से motivation आया कि नहीं, शुरुआत करनी है, कोशिश करना है, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। तो मैंने वही किया, कोशिश किया, शुरुआत किया। प्रीलिम्स देने आया, प्रीलिम्स हो गया, मेंस हो गया, इंटरव्यू हो गया। तो एक छोटा सा ये वाक्य है कि कैसे आप शुरुआत करते हैं, आप हिम्मत करते हैं, तो कैसे आपको सफलता अपने आप मिलती है। तो वैसे ही मैं सबसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप शुरुआत नहीं कर रहे हैं, आप मेहनत नहीं कर रहे हैं, तो आप क्या उम्मीद कर रहे हैं कि रातों रात चीज़ें बदल जाएंगी? नहीं बदलेगी रातों रात, कभी चीज़ नहीं बदलती है रातों रात। सिचुएशन को बदलने में, परिस्थिति को बदलने में आपको सबसे पहले इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, आपको सबसे पहले आप पहल करनी पड़ेगी कि मुझे ये सिचुएशन को बदलना है। कई लोगों को मैंने देखा है अभी कि वो इतने अंदर से टूट चुके हैं, इतने अंदर से मर चुके हैं कि वो एक छोटा डिसीजन भी नहीं ले पाते हैं। एक बड़ी अच्छी बात किसी ने कही है रिसेंटली कि अगर आपको अपने परिवार से मिलना है तो आपको झूठ बोलना पड़ता है अपने ऑफिस में कि मेरी तबीयत ख़राब है। जिन माँ बाप ने आपको पैदा किया, अगर आपको उनसे मिलने की इच्छा है तो आपको झूठ बोल के मिलना पड़ता है। इतनी लाचारी से जीने से क्या फ़ायदा? तो जीनम जीते जी मरना नहीं है, इस लाश को ढोना नहीं है। बेंजामिन फ्रैंकलिन की एक लाइन है कि हम में से ज़्यादातर लोग 25 की उम्र में ही मर जाते हैं, बस उन्हें दफनाया या जलाया जाता है 80-90 साल की उम्र में। तो प्लीज़ अपने अंदर को नहीं मरने दीजिए, अपनी आत्मा को नहीं मरने दीजिए। एक शुरुआत कीजिए। मैं अक्सर कहता हूँ एक पहला कदम बढ़ाइए, और पहला कदम कैसे बढ़ाना है वो सबसे बेहतर आप जानते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं पहला कदम कैसे बढ़ाना है तो मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपसे बात करूंगा और ज़रूर आपको समझाऊंगा। लेकिन पहला कदम बढ़ाइए, देखिए रास्ता अपने आप मिल जाएगा।